जय श्री कृष्णा दोस्तों, bs Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारी प्रकृति में ऐसे ऐसे चमत्कारी पौधे हैं जिनका प्रयोग बहुत सी बीमारियों में बहुत से चमत्कारिक प्रयोग किए जाते हैं, बहुत से उपायों में इनका प्रयोग किया जाता है। और आज मैं आपको एक ऐसे ही पौधे की जड़ के बारे में जानकारी दे रही जा रही हूँ, जिसको अगर आप अपने पास रख के सोते हैं तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जिन भी बहनों को कई सालों से संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही या गर्भधारण नहीं हो पा रहा, या जिनके गर्भधारण के बाद मिसकैरेज हो जाता है, या देखिए किसी तरह से नज़र दोष के कारण, पितृ दोष के कारण कोख बनी हुई है, यानी संतान की प्राप्ति में दिक्कत आ रही है, रुकावट आ रही है, या जिनको मृत्यु वस्या का दोष लगा हुआ है, यानी जिनका बच्चा जन्म लेते ही मृत्यु को प्राप्त होता है, तो वो भी इस उपाय को अवश्य ही करें, क्योंकि इस पेड़ की जड़ का प्रयोग बहुत से मतलब प्रयोगों में किया जाता है, तंत्र मंत्र में किया जाता है, क्योंकि ये माँ काली की प्रिय वनस्पति है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस पेड़ की जानकारी आप सभी जानते भी होंगे, आप सभी को इस चीज़ की नॉलेज है क्योंकि आपके घर के आसपास ही मिल जाएगा। दोस्तों, उस पेड़ का नाम है नीम। दोस्तों, नीम का प्रयोग आप सभी जानते हैं कि कितनी बीमारियों में प्रयोग किया जाता है। इसकी पत्तियों का, फूल का, फल का, शाखा का, हर एक पूरे वृक्ष का ही बहुत अधिक औषधियों में प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही अगर नीम की जड़ का प्रयोग किया जाता है तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होती है, क्योंकि दोस्तों जो नीम का पेड़ है वो सूर्य भगवान के तेज से उत्पन्न हुआ है और सूर्य भगवान पुत्र को देने वाले हैं। नीम का पेड़ देखिए शीतला माता को भी अति प्रिय है। आप सभी जानते भी होंगे कि शीतला माता का पूजन में नीम के पत्ते चढ़ाए जाते हैं, नीम की डालियाँ चढ़ाई जाती हैं और माता काली को भी नीम की पत्तियों के द्वारा ही पूजा की जाती है। कामाख्या देवी को भी नीम अति प्रिय है। नीम का प्रयोग तंत्र मंत्र में किया जाता है। अगर किसी को शादी को कई वर्ष हो गए हैं, संतान नहीं हो रही, तब भी इसका प्रयोग करें। या जिनका KokhBandhan है, या जिनको देखिए गर्भ धारण होने के बाद भी अगर गर्भ गिर जाता है, बच्चे होकर के मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, या जिनको देखिए या कन्या हो रही हैं, पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही, तो वह सभी इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, आपको उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में नीम की जड़ को लेकर के आना है। सबसे पहले देखिए आपको नीम की पूजा करनी है, उसके बाद आपको उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के अंदर ही नीम की जड़ का छोटा सा टुकड़ा लेकर के आना है और कच्चे दूध गंगा जल से धोकर, रोली टीका लगाकर, सिंदूर लगाकर और धूप दीप जलाकर भगवान सूर्यदेव के मंत्र का जाप करके उसके बाद आपको अपने तकिए के नीचे रखना है। आप ओम हिरण्यगर्भाय नमः या ओम सूर्य देवाय नमः का ग्यारह इक्कीस बार जाप करें, सूर्य भगवान का ध्यान करें और उनसे प्रार्थना करें कि हे प्रभु मुझे संतान की प्राप्ति हो जाए, या फिर जिनको पुत्र की कामना है तो पुत्र प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें और उसके बाद आपको अपने तकिए के नीचे रखना है। दोस्तों, इसका इतना अधिक प्रयोग है, इतना चमत्कारी प्रयोग माना जाता है कि निश्चित ही आपको मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर इसकी जड़ को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रखते हैं तो धन बढ़ता है, धन की बरकत होती है, उस घर में धन आने के स्रोत बन जाते हैं। दोस्तों, इसके बहुत ही प्रयोग है, तंत्र मंत्र में भी हर तरह में इसका प्रयोग किया जाता है। अगर आप की कोख बनी हुई है या गर्भ धारण नहीं हो पा रहा है तो आप इस उपाय को जरूर करके देखिए। भगवान सूर्य की कृपा से आपको निश्चित ही संतान की प्राप्ति होगी, मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, नीम की जड़ के देखिए कई सारे प्रयोग हैं, परंतु संतान प्राप्ति में इसका पूर्ण प्रभाव पड़ता है, मतलब निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र हर महीने पड़ता है। आप नक्षत्र को देखकर उसी नक्षत्र के अंदर इस जड़ को लेकर आएंगे और निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।